तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने Instagram Account को Permanently डिलीट कर सकते हैं। तो फिर शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले आपने अपने Instagram ऐप को ओपन करना है। जैसे ही आप अपने Instagram ऐप को ओपन करेंगे तो ये थ्री लाइंस का ऑप्शन है, इस पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद आपने ये अकाउंट सेंटर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। एंड then जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपने ये प्रोफाइल का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो ये अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है आपने, ठीक है। उसके बाद डीएक्टिवेट और डिलीशन का ऑप्शन आ रहा है, आपने इस पर क्लिक कर देना है। एंड then अपने जो प्रोफाइल है उसको चूज़ कर लेना है। जैसे ही आप इसको चूज़ करेंगे, ठीक है, तो आप देख सकते हैं आपके पास दो ऑप्शन है, डीएक्टिवेट अकाउंट और delete your account. Deactivate account का मतलब ये होगा कि आप जब भी अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट कर सकते हैं, ठीक है, एंड then रीएक्टिवेट भी उसको कर सकते हैं। मतलब कि आपका अकाउंट जो है ना वो Instagram से उतनी देर के लिए हाइड हो जाएगा, ठीक है। हम डिलीट योर अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं एंड then ये जो कंटिन्यू का ऑप्शन है इस पर क्लिक करके हम जो प्रोसेस है उसको जारी करते हैं, ठीक है। जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया कंटिन्यू के ऑप्शन पर, तो आप देख सकते हैं ये हमसे रीजंस मांग रहा है, ठीक है। आप कोई भी रीज़न दे सकते हैं, मैं जस्ट फर्स्ट जो रीज़न है उस पर क्लिक करके एंड then ये कंटिन्यू का जो ऑप्शन शो हो रहा है मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपने अगेन कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे ही आप कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपके सामने वो पासवर्ड का ऑप्शन मांग रहा है, ठीक है। इधर आपने पासवर्ड अपना फिल करना है, ठीक है, last time, and then continue के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आप देख सकते हैं कि आप अपने अकाउंट को थर्टी डेज़ के अंदर अंदर जब भी आप डिलीट करने के बाद अगेन ओपन करेंगे आपका अकाउंट ओपन होगा, लेकिन थर्टी डेज़ के बाद आपका अकाउंट Permanently डिलीट हो जाएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं मिलता हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।